हेलो दोस्तों, नमस्ते, स्वागत है आपका मेरे चैनल एमी के ब्लॉग्स पे। तो आज मैं आप लोगों के साथ बहुत ही डिलीशियस रेसिपी शेयर करने जा रही हूँ, वो है Mutton korma. ये बहुत फेमस रेसिपी है दोस्तों और सब लोग इसे बहुत ज़्यादा पसंद भी करते हैं और बहुत ताम झाम तड़क भड़क तरीके से भी बनाते हैं। तो मैं आज बहुत ही सिंपल रेसिपी शेयर करने जा रही हूँ आपके साथ, कोई ताम झाम नहीं है इसमें और खाने में बहुत टेस्ट होगी। तो ये जो सूखे मसाले आपको दिख रहे हैं, तेज़ पत्ता है, दालचीनी के टुकड़े हैं, दो बड़े इलायची है, सॉरी दो छोटे इलायची है, एक बड़ा इलायची है और थोड़ा सा जावित्री है, जीरा है आधा चम्मच, दो तीन सूखे मिर्च है दोस्तों। उसे मैं भून लूँगी, थोड़ा सा ड्राई रोस्ट कर लूँगी। और ये दो मीडियम साइज़ का प्याज है दोस्तों। मेरा 500 ग्राम Mutton है तो मैंने 300 ग्राम के लगभग प्याज रखे हैं और इसे गोल्डन ब्राउन करके भून लेंगे। उसके बाद हम लोग निकाल लेंगे दोस्तों। जब तक ये भून रहा है तब तक हम उस मसाले को भी रोस्ट कर लेंगे। जो मसाले मैंने निकाल कर रखे थे उसे मैंने रोस्ट कर लिया है दोस्तों। एक मिनट में रोस्ट हो जाते हैं और उस मसाले की खुशबू जो हमारी Mutton korma में आती है उसकी तो जवाब ही नहीं है दोस्तों। तो इसे भी, इस प्याज को भी जल्दी जल्दी से हम भून लेते हैं गोल्डन ब्राउन करने तक। इसे हाई फ्लेम में ही फ्राई करें ताकि इसमें एक क्रिस्प आ जाए दोस्तों। इसको इसको सॉफ्ट नहीं रखना है, पूरा क्रिस्प रखना है ताकि इसका हम यूज़ लास्ट में कर सकें Mutton korma में और कलर लाने में बहुत ज़्यादा हेल्प करता है। इसमें अगर आप कश्मीरी मिर्च भी नहीं डालते हैं तो ये कलर बहुत अच्छा लेकर आता है ये वाले प्याज जो हम फ्राई कर रहे हैं, इसलिए इसे जलने नहीं देना है। मैं बताती हूँ किस स्टेप तक इसे बनाना है, नहीं तो अगर ये थोड़ा सा भी जल गया तो हमारी Mutton korma की टेस्ट ख़राब हो सकती है। तो देखिए दोस्तों, इस स्टेज तक हमें प्याज को फ्राई करना है, इससे ज़्यादा नहीं करना है क्योंकि ये फ्राई होने के बाद जलने का खतरा रहता है और अगर कहीं थोड़ा सा भी जल गया तो टेस्ट बेकार हो जाता है दोस्तों। इसको आप टिश्यू पेपर पे डाल लें ताकि सारा जो एक्सेस तेल है वो बाहर निकल जाएगा और इसमें एक क्रंच ऐड हो जाएगा। और इसको थोड़ा खुली जगह में रखें तभी इसमें जो सोगीपन है वो निकल पाएगा दोस्तों, तेल निकल पाएगा। उसी तेल में मैंने जिस तेल से फ्राई प्याज फ्राई किया था उसी तेल में मैंने मैंने एक्स्ट्रा तेल ऐड नहीं किया। आप लोग अगर तेल ज़्यादा खाते हैं तो ऐड कर सकते हैं, Mutton वगैरह में तेल ज़्यादा अच्छा लगता है लेकिन वो सेहत के लिए नुकसान भी होता है। तो मैंने उतना ही तेल में मैंने तेल का यूज़ किया है चार से पाँच चम्मच दोस्तों। मैंने इसमें तड़के में डाला था थोड़ी सी जीरा, दो सूखी मिर्च और दो तेज़ पत्ता। जब वो तड़का भून गया था तो मैंने फ्राई किए हुए प्याज में से आधा प्याज इसमें डाल दिया है दोस्तों। Mutton के साथ भी प्याज भुनना ज़रूरी है, तभी अच्छी फ्लेवर आती है। तो आधा प्याज मैंने निकाल कर इस तेल में भी डाल दिया और सिर्फ इसमें Mutton भुनेंगे चार से पाँच मिनट तक, जब तक इसमें से थोड़ी सी भी पानी वानी है जो भी जब तक नहीं निकल जाता तब तक हम सिर्फ इसमें प्याज और Mutton ही भूनेंगे। चार से पाँच मिनट लगेंगे हमें इन्हें भूनने में। देखिए सारे पानी जो थे निकल कर सूख गए हैं दोस्तों और इस स्टेज तक पकाने में मुझे पाँच से छः मिनट लगे हैं। और इसके बाद ही आप कोई मसाले ऐड करें, सूखे मसाले, नहीं तो अगर पानी में ऐड कर देंगे, स्टार्टिंग में ऐड कर देंगे तो हमारा Mutton अच्छे से फ्राई नहीं हो पाता है और Mutton ये सब कच्चे मांस को फ्राई करना बहुत ज़रूरी होता है दोस्तों।
पाँच से छः मिनट प्याज और तेल में मैंने मांस को पका लिया है दोस्तों, Mutton को। उसके बाद हम इसमें अब मसाला ऐड करना शुरू करेंगे। तो सबसे पहले हम इसमें स्वाद अनुसार नमक डालेंगे। अपने स्वाद के अकॉर्डिंग नमक डालें दोस्तों, सबको टेस्ट अलग होता है नमक का, इसलिए नमक का मैं नहीं बता रही हूँ कितना डालना है, स्वाद अनुसार आप डाल देंगे। उसके बाद इसमें मैंने अदरक लहसुन का पेस्ट डाल दिया है, जिसमें से 20 कलियाँ लहसुन की थी और अदरक एक इंच का टुकड़ा था दोस्तों। ये 500 ग्राम Mutton के लिए इतना बन रहा है दोस्तों, इतना मैंने डाले हैं अदरक लहसुन, जो भर चम्मच एक चम्मच था दोस्तों। चलिए अब इस मसाले को भी अच्छे से भून लेंगे। उसके बाद दो से तीन मिनट जब इस मसाले को भूनेंगे, जो अदरक लहसुन है, जब इसमें से एक अच्छी सी खुशबू आने लगेगी, तब हम इसमें सूखे मसाले डालेंगे दोस्तों। तो दोस्तों सूखे मसाले में मैंने लिया है ये जो मैं बोली थी रोस्ट करके मसाला बनाऊंगी, तो वो मैं दरदरा कूट ली हूँ दोस्तों। देखिए जो आप मैंने दिखाया था स्टार्टिंग में वही है ये, कितनी अच्छी पेस्ट बनी है, देख रहे हो आप लोग, दरदरा कूट गया है, ये ज़रूर लेना है। उसके बाद मैंने ये लिया है आधी चम्मच जीरा पाउडर, बहुत कम काली मिर्च, हल्दी पाउडर और ये है मिर्ची पाउडर और ये धनिया पाउडर दोस्तों। सभी मसाले मैंने एक एक चम्मच लिए हैं, आपकी जितना Mutton है उस हिसाब से लीजिएगा, लेकिन बहुत इंपॉर्टेंट है ये मसाला बनाना। इसे यही मसाला आपको कोरमा का फ्लेवर देगा दोस्तों, ये ज़रूर बनाइएगा आप लोग। थोड़ी सी मेहनत लगेगी, थोड़ा सा रोस्ट करने में एक मिनट लगेगा, इसे दरदरा कूटने में ज़्यादा टाइम लगती है। अगर आपके पास बड़ी मिक्सी है तो उसमें दिक्कत होगा, ओखली में आप दरदरा कूट लीजिएगा दोस्तों, आसानी से कूट जाती है, या फिर एक ही बार ज़्यादा बनाकर रखिएगा आप, और एक चम्मच जब भी कोरमा बनाएंगे तब यूज़ कर लीजिएगा। तो देखिए हमारी Mutton अच्छे से भुन गई है दोस्तों। उसके बाद अब हम इसमें सूखे मसाले डाल देंगे जो हमने निकाल के रखे हुए हैं। दो हरी मिर्च भी मैंने डाल दी है दोस्तों, सारे मसाले भी डाल दिए हैं मैंने। अब इसे अच्छे से दो से चार मिनट भून लूँगी। सूखे मसाले को भूनने में ज़्यादा टाइम नहीं लगता है, तो इसे एक दो मिनट, दो से तीन मिनट अच्छे से भूनूंगी। उसके बाद इसमें आधा गिलास पानी डालकर आधा से एक गिलास जितना टाइम आपका Mutton पकने में लगता है, हम लोग को यहाँ पे यहाँ तक का प्रोसेस आधा घंटा का हो गया है दोस्तों। इसको आधा घंटा और पकाएंगे। एक गिलास पानी डालकर मैंने ढक दिया है दोस्तों और इसे बीस मिनट तक छोड़ देंगे। अब देखिए बीस मिनट के बाद मेरी Mutton यहाँ तक की प्रोसेस में बन चुकी है। ये अच्छी सी कलर आ गई है इसमें, खुशबू तो लाजवाब है दोस्तों। वो जो रोस्ट किया हुआ मसाला था उसकी खुशबू पूरे घर में फैल चुकी है। ऐसा लग रहा है कि कोई दावत है, पार्टी चल रही है। तो फिर वो मसाला ज़रूर डालिएगा दोस्तों, तभी आपकी कोरमा की फ्लेवर आएगी। और ये जो कोरमा की मेन फ्ले, फ्लेवर जो आता है, कोरमा की जो थिकनेस आती है Mutton में, ग्रेवी की थिकनेस वो आती है। यहाँ पर मैंने डाल दिया है दो चम्मच घी, दो चम्मच दही और फिर जो बचे हुए प्याज के जो थे मैंने जो भून कर रखे थे वो प्याज और दो चम्मच घी और पाँच से सात काजू दोस्तों, उसको मैंने पेस्ट करके इसमें डाल दिया था और इसे भी चार से पाँच मिनट भून लिया दोस्तों। सॉरी, मैं अच्छी चीज़ें दिखाना मैं कैमरा ऑन करना भूल जाती हूँ, बहुत माफ़ी चाहती हूँ दोस्तों, बहुत बहुत ज़्यादा माफ़ी चाहती हूँ कि मैं कैमरा ऑन करना भूल गई थी। मैं ऑन की थी, मैं सोची रिकॉर्ड हो रहा है, पर वो कुछ भी रिकॉर्ड नहीं हो पाया गलती से। तो मैं फिर से नेक्स्ट टाइम शेयर करूँगा आपके साथ, तो उसमें पूरे डिटेल्स के साथ शेयर करूँगी। अब मैं वो वीडियो नहीं दिखा सकती दोस्तों जो मैं भूल गई हूँ कैमरा ऑन करना, इसलिए बहुत बहुत माफ़ी चाहती हूँ। तो देखिए मैंने जो बताया, दो चम्मच दही, बचे हुए प्याज, भुने हुए जो प्याज थे सो, और फिर सात से आठ काजू, काजू जो होते हैं वाइट काजू, वो मैंने मिक्सी में पीस लिया था दोस्तों और उसका पेस्ट मैंने डाल दिया। यही कोरमा का मेन रीज़न होता है, कोरमा जो हमारी बहुत थिक बनती है और कलर बहुत अच्छी आती है और टेस्ट भी बहुत अच्छा आता है। ये लास्ट में जो मैंने बताया वो डालना बहुत ज़रूरी होता है दोस्तों। अगर आप दही खाते हैं तभी दही ऐड कीजिएगा, नहीं तो आप प्याज पीसकर और सात आठ काजू पीसकर वही आपकी कोरमा में थिकनेस लेकर आएगी दोस्तों, Mutton korma में। नहीं तो तेल अलग, पानी अलग और Mutton अलग हो जाएगी। यही सीक्रेट रेस, यही सीक्रेट है जो कि इसमें काजू और बचे हुए भुने हुए प्याज और फिर वही दोस्तों दही दो से चार चम्मच, एक कप भी लोग यूज़ करते हैं, आपको जितना खाने की इच्छा है उतना यूज़ करें। तो हमने दही डालकर भी जब नाइन्टी परसेंट कुक हो जाए, नाइन्टी परसेंट आपका Mutton भुन जाए, तभी आप दही वाला चीज़ डालिएगा दोस्तों, नहीं तो दही हमारी फट भी सकती है। इसीलिए दही डालकर दो तीन मिनट और पकाइएगा, बस हमारी कोरमा रेडी हो जाती है। देखिए हमारी रोड कोर, Mutton korma कितनी अच्छी दिख रही है और कितनी थिक ग्रेवी बनी है। नहीं तो अगर आप वो दही, काजू और प्याज का पेस्ट नहीं डालेंगे तो इतनी थिक नहीं बन पाती और खाने में भी वो कोरमा वाला फ्लेवर नहीं आ पाता है दोस्तों। तो वो लास्ट वाली चीज़ ध्यान रखिएगा और ज़रूर डालिएगा। तो इस ईद पे आप सभी बनाकर खाइए, मज़े कीजिए और सेलिब्रेट कीजिए दोस्तों। और आप लोग बताइए मेरी Mutton korma की रेसिपी आपको कैसी लगी? अगर अच्छी लगी होगी तो प्लीज़ लाइक शेयर कमेंट कर दीजिएगा और सब्सक्राइब भी कर दीजिएगा दोस्तों। कल एक और नई रेसिपी के साथ मिलूंगी, तब तक के लिए ओके बाबा टाटा। आप लोग भी अपने घर में एंजॉय कीजिए बनाकर और मुझे कमेंट ज़रूर कीजिएगा।